जैहिन दोस्तों, वेलकम टो आर यूट्यूब चैनल इडिट्यूब 24x7 दोस्तों आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल इडिट्यूब 24x7 में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम लोग डिसकस करने वाले टोपिक कौन क्या है जो भी इंडिया के बड़े-बड़े परतिष्टित पद होते हैं उसमें कौन बैठे हैं, उसे कौन समाल रहा है तो दोस्तों आप इस वीडियो को पुरा देखें, इसकिप ना करें ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होगा तो इस वीडियो आप जानते होंगे ये दोस्तों नरेंद मोदी जी अभी अपना सेकेंड कारेकाल कर रहा है और ये 15 प्राइम निस्टर है दोस्तों ये परसन के एकोडिंग देखा जाए तो ये 15 प्राइम निस्टर है इंडिया के तो हमारा next question है दोस्तों भारत का राष्टपती कौन है? Who is the president of India? तो इसे असर रामनात कोविंध जी आपको पता होगा रामनात कोविंध जी हमारे भी president है, current और ये दोस्तों 14th president है इंडिया के और दोस्तों ये 1st RSS के वो person है जो की president बने है इंडिया के तो चलिए हम लोग अपना next question पर आते हैं भारत के उपराष्टपती कौन है? Who is the vice president of India? इसका सही answer है दोस्तो Venkaya Naidu आपको पता होगा Venkaya Naidu जी अभी हमारे vice president है और ये 13th vice president है इंडिया के तो हमारा next question है भारत के लोगसभा speaker कौन है? Who is the speaker of लोगसभा? तो इसका answer आपको पता होगा दोस्तो ये है ओम ब्रिला जी और ये दोस्तो अभी हमेरे 17th जो लोगसभा चल रहा है उसके speaker है और ये दोस्तो कोटा के constituency से लोगसभा जीते हैं तो आप याद रखेगा कोटा इनका छेतर पढ़ता है हमारा next question है भारत के राजसभा के अध्यक्ष कौन है? Who is the chairman of राजसभा? तो आपको पता होगा दोस्तों जो vice president होते हैं वही राजसभा के chairman होते हैं तो इसका सही answer हो दोस्तों विंकेया नाइडू जी हमारा next question है भारत के महाने आईवादी कौन है? Who is the attorney general of India? तो इसका सही answer हो दोस्तों KK Venu Gopal KK Venu Gopal जी जो हैं दोस्तों ये भी हमारे attorney general है और महाने आईवादी जी से आप बोलते हैं और ये दोस्तों महाने आईवादी का जो पद होता है ये government को help करता है जितने भी legal matters में बचाने के लिए एक तरह से आप बोल सकते हैं ये सरकार का वकील होता है और इसे दोस्तों पद्म भीभूसन और पद्म भूसन दोनों अवाड मिल चुका है आप ये भी याद रखेगा बहुत important है तो हमारा next question है दोस्तों कौन भारत का मुख नियाएधीस है Who is the current chief justice of India इसा से अंसर दोस्तों ऐसे बोबडे ये दोस्तों अभी हमारे जो रंजन गोगई जी को रिप्लेस करके बने है और ये 47th chief justice of India है आप इसे याद रखेगा हमारा next question है दोस्तों भारत का राष्ट सुरक्षा सलहकार कौन है Who is the national security advisor of India इसा से अंसर है दोस्तों अजीत डोवाल आपको दोस्तों पता होगा अजीत डोवाल जिसे इंडिया का James Bond भी कहा जाता है और ये हमारे 5th national security advisor है जिसे आप NSA बोलते हैं और ये दोस्तों अपना second कारिकाल कर रहा है मतलब एक बार हो चुगा था ये second time फिर से appointment होगा है जो कि Modi जी के NSA है मतलब national security advisor है तो हमारे next question है दोस्तों कौन भारत का मुख चुनावाई उक्त है Who is the chief election commissioner of India इसा से अंसर है दोस्तों सुनील अडोरा जी आपको पता होगा ये हमारे 23rd chief election commissioner है और ये दोस्तों जितना भी इंडिया में election होता है state election या फिर जो लोक्सभाग election होता है ये सारे का date जो भी total उसका department होता है उसे देखते हैं तो आइए हम लोग अपना next question पे आते है कौन भारत का मुख चुनावाई आयुक्त है Who is the chief information commissioner of India तो इसा सही अंसर है दोस्तों भीमल जुलकाजी ये दोस्तों जो chief information commissioner वाला पद होता है ये एक independent body होता है ये constitutional body नहीं होता है और ये जितने भी जो सिकायत या फिर जितने भी अफील होते हैं उसको देखते हैं तो आप याद रखिए जो अभी chief informative commissioner का जो पद समाल रहे हैं तो वो है हमारे भीमल जुलकाजी तो हमारे next question है कौन भारत के नियंत्रक एवा महालेखा परिक्षक है who is the comptroller and auditor general of India तो इससा सही answer है दोस्तों राजीव महरसी जी ये दोस्तों राजीव महरसी जी जो आप देख रहे हैं ये हमारे अभी CAG है जिस आप CAG बोलते हैं और ये दोस्तों ये 13th CAG है इंडिया के और ये दोस्तों जितना भी government का जो रेसिप्ट होता है या फिर expenditure होता है इसे वो audit करने का काम करते हैं और ये अपना report president को जमा करते हैं ताकि घोटाला सरकार के दोबारा कम हो या फिर ना हो तो हम लोग अपना next question पर आते हैं इसरो के chairman कौन है who is the chairman of ISRO इसा सही answer दोस्तों के सीवान आपको पता होगा के सीवान जी अभी हमारे जो इसरो के chairman है और इन ही के chairmanship के अंदर में चंद्रयान 2 जो launch वा था जो second moon mission था आप इससे याद रखिएगा हमारा next question है दोस्तों RBI के governor कौन है who is the governor of RBI तो इसा सही answer दोस्तों सक्तिकान 10 जैसा picture आप देख रहा है यह सक्तिकान 10 जी है और यह भी current RBI के governor है जो कि 25 जो RBI के governor है भी है और यह दोस्तों इनका जितना भी काम होता है जो भी रेपोरेट या रिफर्स रेपोरेट इसको कम और ज्यादा करने का ताकि inflation कम हो इंडिया में तो वो भी यह सब काम देखते हैं चली हमले अपना next question पे आते हैं UPSC के अध्यक्ष कौन है who is the chairman of UPSC अर्विंद सक्सेना अर्विंद सक्सेना जी जो है यह भी UPSC के पद समाल रहे है Union Public Service Commission वाले तो अपना next question दोस्तों राव के निदेशक कौन है who is the director of राव research and analysis wing तो इसा सही अध्यक्ष दोस्तों सामन्थ गोईल आप देखनें दोस्तों पिक्चर में सामन्थ गोईल यह भी राव के जो डिरेक्टर है और दोस्तों इनहीं के अंडर में और इसके साथ जो थे आपके अजित डवाल इनहीं के इसे mastermind माना जाता है जो बाला कौट एर श्ट्राइक जो की थी अर्विंद कुमार जो आप पिक्चर में देख रहे हैं अर्विंद कुमार जी है यही है आईवी के अभी चीफ और यह दोस्तों 27th आईवी के चीफ है इंडिया के तो हमारा next question है भारत के केंद्रे सतरकता आयुक्त कौन है who is the Central Vigilance Commissioner of India यह दोस्तों संजे कोठारी जी संजे कोठारी जी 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 वी सीवी सी है भी जो हमारे पत को समाल रहे हैं और यह दोस्तों जो मोनिटर करती है गवर्मेंट को ताकि करप्सन कम हो यह सब एक constitutional body है तो आप इसे याद रखेगा तो दोस्तों लोकसभा के महासचीव कौन है who is the Secretary General of India लोकसभा तो इसका सही अंसर दोस्तों सनेहलाता सिर्वास्तव आप इसे याद रखेगा यह जो लेडिस है सनेहलाता सिर्वास्तव और यह हैं अभी महासचीव आपके लोकसभा की आपके next question है who is the Secretary General of राजसभा तो इसका सही अंसर दोस्तों देश दीपक वर्मा आप जिसे picture में देख रहा है यह है देश दीपक वर्मा जी और यह ही अभी महासचीव है राजसभा के तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही यदि आपको यह पसंद आया होगा अब इसे जरूर लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और दोस्तों यदि आपको कुछ कमी नेजर आई हो तो उसे भी आप कमेंट बक्स में लिखें ताकि हम लोग आने वाले वीडियो पर उसे सुधार सकें मिल रहें दोस्तों आगले वीडियो पर जय हिंद